हेलो दोस्तों, आपका न्यू STUDY ZONE में स्वागत है। UP police BPSC 3.0 DSSSB PRT part 1 के लिए हम GK GS की बात कर रहे हैं। I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आए। वीडियो अच्छी लगे तो सभी लोग लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। तो हमने कल GS में POLITY के क्वेश्चंस कुछ किए थे, आज हम आपको GS में HISTORY के क्वेश्चंस करवाएंगे। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है HISTORY में। हम मॉडर्न HISTORY पहले कवर कर रहे हैं क्योंकि इससे रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। पहला क्वेश्चन है, वर्ष डैश में ईस्ट इंडिया कंपनी के जहाज़ों ने सूरत के पास स्थित स्वाली ऐश्वरी में पुर्तगालियों को पराजित किया था। किस वर्ष में ईस्ट इंडिया कंपनी ने पुर्तगालियों को पराजित किया था, ये आपसे पूछा गया है। यानी स्वाली का युद्ध, स्वाली ऐश्वरी में, यानी कि स्वाली का जो युद्ध हुआ था वो पूछा गया है कब हुआ था। ये जो है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी यानी अंग्रेजों और पुर्तगालियों के बीच में था स्वाली का युद्ध। ये हुआ था आपका 1612 ईस्वी में। ईस्ट इंडिया कंपनी और पुर्तगाली सेना के मध्य कहाँ हुआ था? सूरत के पास एक स्वाली ऐश्वरी नामक स्थान है वहाँ पर, ठीक है। इसमें आपके पुर्तगाली जो है जीते थे, पुर्तगाली सॉरी हारे थे, अंग्रेज आपके जीते थे, ठीक है। तो 1612 ईस्वी में आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा सी। नेक्स्ट, आमिर खुसरो का जन्म स्थान है। आमिर खुसरो का जन्म स्थान आपसे पूछा है कहाँ था, तो आमिर खुसरो का जन्म स्थान आपका काशगंज में हुआ था। बहुत क्वेश्चन पूछा जाने वाला है ये, ऑप्शन आपका बी राइट है ये। अगर इनका आपसे जन्म पूछे कब हुआ था तो 1253 में एटा उत्तर प्रदेश के निकट काशगंज नामक कस्बे में गंगा नदी के किनारे इनका जन्म हुआ था। जो आमिर खुसरो हैं ये तबला वाद्य यंत्र जो है बजाते थे, तो तबला वाद्य यंत्र के लिए इनको जाना जाता है और खड़ी बोली के भी जनक जाने जाते हैं, ठीक है। तबला वाद्य यंत्र और खड़ी बोली के जनक आमिर खुसरो जाने जाते हैं। नेक्स्ट, किस संत को रामायण के रचयिता वाल्मीकि का अवतार माना जाता है? गोस्वामी तुलसीदास, रामानंद स्वामी, संत रविदास, स्वामी कारपात्री। तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट है, गोस्वामी तुलसीदास। अभी UP पुलिस कांस्टेबल में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि रामायण के रचयिता जो है कौन है, ठीक है।
नेक्स्ट, वास्को डिगामा एक पुर्तगाली अन्वेषक ने डैश वर्ष में भारत की समुद्री मार्ग से खोज की थी। क्वेश्चन पूछ रहा है भारत की खोज वास्को डिगामा ने कब की थी? तो चौदह सौ अट्ठानबे में वास्को डिगामा ने भारत की खोज की थी। अगर आपसे डेट भी कोई पूछता है तो डेट भी आपको याद रखना, क्योंकि अब एग्जाम में डेट ज़्यादा पूछी जा रही। बीस मई चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी को इन्होंने समुद्री मार्ग से भारत की खोज की थी। नेक्स्ट, अंग्रेजों के खिलाफ भारतीय सैनिकों द्वारा पहला बड़े पैमाने पर विद्रोह वेल्लोर विद्रोह किस वर्ष हुआ था? याद रखिएगा पहला सैनिक विद्रोह यही है, वेल्लोर विद्रोह। अब ये कब हुआ था ये आपसे पूछा जा रहा है। तो वेल्लोर विद्रोह आपका अठारह सौ छह ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन आपका सी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट, बक्सर के युद्ध के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी मुगल सम्राट को प्रतिवर्ष डैश का भुगतान करने के लिए सहमत हुई। अब बक्सर का युद्ध बहुत पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड जितनी जानकारी है वो हम इस क्वेश्चन में करेंगे। अब सबसे पहले बात करते हैं बक्सर का युद्ध हुआ कब था। तो बक्सर का युद्ध आपका सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। कौन-कौन शामिल था इसमें? अंग्रेज, मीर कासिम, अवध के नवाब, ठीक, शाह आलम द्वितीय। अवध के नवाब आपके कौन थे? शुजाउद्दौला थे, ठीक है, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय आपके मुगल सम्राट थे, शाह आलम द्वितीय, ठीक है, इनके मध्य हुआ था। अंग्रेज, मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय, इनके बीच आपका बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। अंग्रेज की तरफ से जो है पूछा जाता है नेतृत्व कौन कर रहे थे, तो हेक्टर मुनरो कर रहे थे। कौन कर रहे थे? हेक्टर मुनरो जो है अंग्रेजों की तरफ से नेतृत्व कर रहे थे। अब इसमें हुआ क्या, इसमें मुगल सम्राट की हार हो गई और अंग्रेज आपके जीत गए, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी इलाहाबाद के प्रथम संधि के तहत, फिर आपकी इलाहाबाद की प्रथम संधि हुई, उसके तहत प्रतिवर्ष छब्बीस लाख रुपए मुगल सम्राट को देने थे, ये सहमत हुआ, ठीक है। तो आपसे पूछा था प्रतिवर्ष मुगल जो है सम्राट को प्रतिवर्ष कितने रुपए भुगतान देंगे, तो छब्बीस लाख रुपए देंगे, ठीक है। अंग्रेज ने मुगल को बोला था कि आप हमें छब्बीस लाख रुपए मतलब देना है आपको प्रतिवर्ष, ठीक है। तो ऑप्शन आपका बी राइट है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पुर्तगाली उपनिवेश नहीं था? बम्बई, हुगली, मछलीपट्टनम और चौल। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन राइट है आपका मछलीपट्टनम। ये पुर्तगालियों का उपनिवेश नहीं था, यहाँ पर कौन, ये किसका था? डचों का उपनिवेश था, ठीक है। बाकी सभी आपके पुर्तगाली के उपनिवेश हैं। नेक्स्ट, पहली डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना परिचालन किस वर्ष में शुरू किया? अब डेनिश जो है आपकी कब आई थी ये आपसे पूछा जा रहा है। तो 1616 ईस्वी में आपकी डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना परिचालन शुरू किया था। नेक्स्ट, बक्सर के युद्ध के बाद डैश के नवाब ने इलाहाबाद और कड़ा को मुगल सम्राट को सौंप दिया, जो ब्रिटिश सैनिकों के संरक्षण के अंतर्गत आता था। तो वो किसके नवाब को इलाहाबाद और कड़ा को मुगल सम्राट को सौंप दिया था? तो ये आपके अवध के थे, ठीक है। अवध के नवाब ने इलाहाबाद और कड़ा का कड़ा को मुगल सम्राट को सौंप दिया था और जो संरक्षण आपका था वो ब्रिटिश सरकार कर रही थी, ठीक है। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो बक्सर के युद्ध में आपको याद है पह, इसमें दो संधि शर्तें जो थी आपकी, पहली संधि यही थी कि अवध के नवाब से जो है छीन करके इलाहाबाद और कड़ा मुगल सम्राट को दे दिया जाएगा। दूसरा था कंपनी 20 लाख वार्षिक पेंशन मुगल सम्राट को देगी, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित किसके शासनकाल में मुगलों और मराठों के बीच द्वंद्व प्रारंभ हुआ था? मुगलों और मराठों के बीच द्वंद्व जो है किसके आ, किसके बीच जो है शुरू हुआ था, यह आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर आपके जहांगीर ऑप्शन राइट होगा। जहांगीर के शासनकाल में मुगल और मराठों के बीच द्वंद्व प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था, ये आपसे पूछा गया है। तो टीपू सुल्तान आपका मैसूर का शासक था। टीपू सुल्तान के बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। ये जो है पुत्र है हैदर अली का। टीपू सुल्तान किसका पुत्र है? हैदर अली का। और ये कहाँ का शासक था? मैसूर का शासक था, आपको ये बता दिया। और इसकी मृत्यु जो है, टीपू सुल्तान की मृत्यु जो है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में हुई थी।
1799 में। ठीक है, इसकी मृत्यु जो है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में 1799 में हुई थी। नेक्स्ट, ब्रिटिश शासन को भारत से उखाड़ फेंकने के लिए इनमें से किसने फ्रांसीसियों की मदद मांगी थी? ऑप्शन जो आपका पहला है संभाजी, शिवाजी, हैदर अली, टीपू सुल्तान। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? टीपू सुल्तान। इन्होंने फ्रांसीसियों की मदद मांगी थी अंग्रेजों को बाहर निकालने के लिए। ऑप्शन आपका डी राइट है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन अवध का प्रथम नवाब था? तो यहाँ पर अवध का प्रथम नवाब आपसे पूछा है। तो शुजाउद्दौला जो आपके हैं वो उस टाइम थे जब आपका बक्सर की, बक्सर का युद्ध हुआ था। तो यहाँ पर पूछा अवध का प्रथम नवाब आपसे पूछा गया, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका सादत खां। ऑप्शन आपका बी राइट है। ठीक है, इनका शासनकाल जो है आपका चला था 1680 से 1739, 1739 तक। ठीक है, और अंतिम नवाब की अगर बात करें, प्रथम आपके सादत खां थे और अंतिम आपके वाजिद अली खां है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा, वा, वाजिद अली शाह है, सॉरी वाजिद अली शाह। इनका शासनकाल 1822 से 1887 तक के था। ठीक, नेक्स्ट, इसमें से किस लड़ाई में अंग्रेजों ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को हराया था? पहला है 1757 प्लासी का युद्ध, 1760 वांडीवाश का युद्ध, 1761 पानीपत की तृतीय लड़ाई, 1764 में बक्सर की लड़ाई। तो कौन से युद्ध में सिराजुद्दौला को हराया गया था? तो ऑप्शन आपका ए राइट है, 1757 प्लासी की लड़ाई। प्लासी की लड़ाई के बारे में कुछ हम चीज़ें देख लेते हैं। 23 जून 1757 को अंग्रेज और बंगाल के नवाब, अब उस टाइम पे बंगाल के नवाब आपके कौन थे? सिराजुद्दौला। बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला, ठीक है, इनके मध्य हुआ था। अंग्रेजों की तरफ से कौन नेतृत्व कर रहे थे? रॉबर्ट क्लाइव। ठीक है, अंग्रेजों की तरफ से रॉबर्ट क्लाइव।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाएगा प्लासी का युद्ध कब हुआ था? 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। अंग्रेज और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य। अंग्रेजों की तरफ से किसने नेतृत्व किया था? तो रॉबर्ट क्लाइव ने अंग्रेजों की तरफ से नेतृत्व किया था और जीत किसकी हुई थी? अंग्रेजों की ही हुई थी, ठीक है, क्योंकि आपका जो मीर कासिम था वो सिराजुद्दौला का दामाद था, इसने जो है इसके साथ गद्दारी कर ली थी, ठीक है, मीर जाफर सॉरी था, ठीक है। तो आपका मीर जाफर फिर उसका नवाब बन गया, बना दिया बंगाल का अंग्रेजों ने। कार्यभार मीर जाफर देखेगा, लेकिन जो भी प्रॉफिट होगा वो अंग्रेज शासन जो है मेन वो अंग्रेज का रहेगा। नेक्स्ट, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? अभी बताया सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ। नेक्स्ट, प्लासी की लड़ाई अंग्रेजों और डैश के मध्य लड़ी गई थी। अभी बताया अंग्रेज और सिराजुद्दौला, इसमें कहाँ है ये है सिराजुद्दौला जो है उनके मध्य लड़ी गई थी। ऑप्शन आपका ए राइट है। सबको क्लियर है? बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच आपकी प्लासी की लड़ाई हुई, उसमें अंग्रेज जीते थे। कारण क्या था? जो आपका सिराजुद्दौला था उसका जो सेनापति था मीर जाफर, उसने जो है धोखा किया उनके साथ, ठीक है, इस कारण अंग्रेज जो है जीत गए। उसके बाद मीर जाफर को जो है नवाब बना दिया गया, लेकिन सत्रह सौ साठ में मीर जाफर को हटाकर उसके दामाद मीर कासिम को अंग्रेजों ने बंगाल का नवाब बना दिया, ठीक है। नेक्स्ट, ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की थी? क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी टू। सर्वोच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट की स्थापना जो है कलकत्ता में किस वर्ष हुई थी? तो ये आपका सत्रह सौ चौंसठ में हुई थी और सत्रह सौ तिहत्तर का ये एक्ट था, ठीक है। ऑप्शन आपका सी राइट होगा, सत्रह सौ तिहत्तर रेगुलेटिंग एक्ट ने सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट, भारत में सबसे पहली जनगणना किस वर्ष हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी इस, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ चुका है। तो भारत में इस जनगणना की शुरुआत जो है आपकी अठारह सौ बहत्तर लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुई थी। किसका शासनकाल था उस समय? लॉर्ड मेयो का शासनकाल था, ठीक है। अगर आपसे पूछे भारत में पहली नियमित जनगणना, नियमित जनगणना वो कब हुई? तो वो आपकी 1881 में हुई थी लॉर्ड रिपन के शासनकाल में, लॉर्ड रिपन के शासनकाल में, ठीक है। सबसे पहली जनगणना 1872 लॉर्ड मेयो के शासनकाल में, दशकीय आधार पर या नियमित जनगणना 1881 में लॉर्ड रिपन के शासनकाल में हुई थी, ठीक है। और फिर आपकी 2011 की जो जनगणना थी ये भारत की 15वीं थी। 2011 की जनगणना भारत की 15वीं जनगणना थी, ठीक है। और स्वतंत्र भारत की अगर बात करें तो वो 7वीं थी, स्वतंत्र भारत की 7वीं थी, ठीक है। क्लियर है सभी चीजें। नेक्स्ट, महालवाड़ी प्रणाली कहाँ लागू की गई? बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, मद्रास। तो महालवाड़ी जो प्रणाली है ये आपकी उत्तर प्रदेश में लागू की गई थी। अब महालवाड़ी जो है व्यवस्था है वो थी क्या? महल का अर्थ है जागीर या गांव। इस राजस्व व्यवस्था में प्रत्येक महल या गांव के साथ स्थापित की गई कृषक के साथ नहीं, ठीक है। अगर इससे आपके पूछता है महालवाड़ी के जन्मदाता कौन थे, तो ये हॉल्ट मैकेंजी, हॉल्ट मैकेंजी आपके जो हैं ये महलवाड़ी प्रणाली के जन्मदाता हैं, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। Next and last question, Hunter आयोग ने किसके विकास पर अधिक बल दिया था? प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, तकनीकी शिक्षा, स्त्री शिक्षा। तो हंटर आयोग ने जो है प्राथमिक शिक्षा पर अधिक बल दिया, तो ऑप्शन आपका ए राइट है। I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अच्छी लगी है तो सभी लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। Thank you.